आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने एक मैं छोटी ची जैकट लेकर आई हूं जो की हाफ जैकट होती है यह देखो यह मैंने एक हिस्सा इसका बना रहे है फ्रांट हिस्सा नीचे से मैंने थोड़े से कटांग जैसे बॉर्डर बनाया है जै मैंने 44 फंदे डाले हैं 44 फंदे डार के मैंने 4 सलाइया मैंने सीधी सीधी की चडा ली है और 4 सलाइया हमने सीधी और उल्टी की चडाने है सीधी और उल्टी चार स्लाइए हम सीधी उल्टी की चड़ाके 44 फंदें डालके मैंने ये वाला बॉडर पर ले बनाएंगे ये वाला चार स्लाइए मैंने सीधी सीधी चड़ाके और चार स्लाइए मैंने सीधी उल्टी की चड़ाके फिर आपके दिखाती हूं क्या करना सीधी उल्टी चड़ा लो इधर से सीधी उधर से उल्टी उल्टी तरफ से उल्टी ऐसे आप एक सीधी उल्टी और बना लो चार से लेगा मैंने सीधी उल्टी की चड़ाली और चार से लेगा हमने सीधी उल्टी की चड़ाली अब क्या करना दो तीन चार पान छे साथ और आठ ए आठ के मल्टी के साप से होगा आठ फंदे कर लिए फिर ऐसे गुमा कर फंदे को ऐसे उतार लिया फिर ऐसे गुमाया फंदे को इसमें किया ऐसे बूल लिया आठ फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ एट फंदे करने के बाद एक फंदे को ऐसे घुमाया ऐसे फंदे को तारा यह वाप पस ऐसे किया स्वाई में किया और इसको भूल लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ और आठ फिर ऐसे घुमाया वंदे को तारा पांच छे साथ और आठ तो तीन चार पांच छे साथ और आठ फिर ऐसे घुमाया वंदा ऐसे किया फिर ऐसे किया और ऐसे बुन लिए फिर आठ फंदे वैसे हमारे सिंपल बुन लेंगे और युमाया वका वका उल्पिस लपी बुली बुली उल्टी स्लाई एक दो ती छे फंदे हमने तागा पीछे करके सीधे बुण लेने ये हमारी बड़न पट्टी के लिए सीधी स्लाई छे फंदे तो हम बड़न पट्टी के लिए अब हम जे वाला डिजाइन डालेंगे इसके लिए क्या करना एक फंदा सीधा धागा ऐसी नहीं करना ऐसी तीन फंदे हमारे उल्टे धागा देख पर लहा है अपने तरफ करके फिर ऐसे तीन फंदे उल्टे दागा पीछे जहां हमने तीन का एक करना है तीन फंदों का जह हमारे नो नो के बल्टिप्लाई में डिजाइन बनता है नो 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 के नो के नो हमके उपर डिजाइन डालेंगे नो हमसिम्बल बुने गयां फिर नो के उबड़के इसके आ गदेर बनता है तीन उल्टे डाले हम झा अब हमने एक करना है इसके लिए जिए पिछले वाला फंदा हम सेंटर वाला फंदा हम इस लाई में चड़ा लेंगे देखो यह दो का एक कर देंगे और यह वाला फंदा जो हमने उतारा था इसके उपर से या से निगा देंगे अब फिर तिन फंदे उल्टे एक दो और तीन धागा पीछे नहीं करना धागा आगे रखना और नौ फंदे हमने सीधे बुन लेने जाली भी डल जाएगी और फंदे भी हमारा एक बढ़ जाएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आट और नौ फिर वह हमने यह वाला रिपीट करना ऐसे धागे किया फिर क्वाल और दिया एक दो और तीन धागा पीछे यह सेंटर वाला फंदा हमने पहले इसको पीछे से दो का एक और जे फंदा जो हमने अतारा था इसके उपर से यह चेंच यह बनाने फिर धागा आगे एक दो और तीन धागा पीछे निकरना फिर फंदे नौ हमारे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ और नौ यह फंदा भी ऐसे बुनने लेंगे उल्टी स्लाइप पूरी उल्टी और जे छे फंदे हमने सीधे बुनने उल्टी स्लाइप पूरी उल्टी आप डार लो सीधी स्लाइप पूरी ने लेंगे जे छे फंदे तो सीधे ही चिड़ा नहीं है बटन पट्टी के आगे हमने एक सीधा भुना था अब जहां सीधे दो हो जाएंगे जाली वाला फंदा भी हम सीधा ही भुन लेंगे फिर धागा ऐसे घुमाया आगे हमने तीन फंदे सीधाटे बुनने दागा पीछे यहां फिर हमने तीन का एक करना यह फंदा हमने उतार लिया यहां दो का एक और यह फंदा इसके उपर से असे फिर धागा आगे दो फंदे उल्टे दागा पीछे निकारना जहां जाली डालनी हमने एक जहां फंदे हमारे नो थे अब हमारे एक एक फंदा इदुरों तरफ से बढ़ गया तेरा फंदे हो गए हाओ है हुआ हाओ हिएा है जाल यह पंदा लें मोल लेकां है अ अब फिर घागा से की घूमाया एक ओल्टा दो उल्टे धागा पीछे जे फंदा उतारा ये भी उतारा ऐसे पीछे से यहां दो का एक जे फंदा के उपर से आशे फैर धागा अपनी तरफ फिर उल्टा है कि मैं दो बुने फिर जेयर इस तरह जिया कम्प्रीट होगी उल्टी चे पूरी उल्टी डाल Do you अब हम साँपर इसी लागे तरफागा किया अब हमारे 3 सीध निच छोग फिर फिर दागा अपनी तरफ किया आगे हमने दो उल्टे बुने थे अब एक बुनना पहले तीन बुने फिर दो अब एक दागा पीछे पंदे को दो का एक इसके उपर से ऐसे धागा अपने तरफ एक उल्टा और धागा पीछे किते बेना हमने ये फंदे बुनने पिले नो थे फिर तेरा हुए अपंदरा हो गए अपने तरफ किया ऐसे किया एक उल्टा दागा पीछे दो का एक जे फंदा इसके उपर से ऐसे दागा अपनी तरफ एक उल्टा दागा पीछे किते बेना हमने सारे फंदे बुन लेने उल्टी स्लाई पूरी उल्टी ये छे फंदे हमारे सीधे अगया मैं जे छह फंदे सीधी स्लाइम है फिशे फंदे हमारे सीधे एक दो तीन फिर हमारे एक दो तीन चार अब हमारा कोई उल्टा फंदा नहीं आ रहा अब हमने जो फंदा एक एक दोनों तरफ बढ़ा था दोनों को कटा के एक कर देंगे धागा अपनी तरफ धागा अपनी तरफ करके जो फंदा हमने तीन का एक करके इसके उपर से नंगा दिया फिर पूरे सीधे फंदे चार जालियां डालेंगे यह देखो यह तीन फंदे आगे हमारे धागा अपनी तरफ किया दो का एक यह फंदा इसके उपर से आसे धागा अपनी तरफ फिर जाली उल्टी स्लाई पूरी उल्टी यह देखो एक दो तीन चार चार जाड़ियां डेलेगी और इसके बाद हम पेले हमने जहां से शुरू किया था फिर हमारे सेंटर में दो आएंगे उल्टी स्लाई पूरी उल्टी कर लो फिर आगे देखा थेंगे पेले हमने एक फंदा सीधा बुना था न अब हमारे नौ फंदे आ जाएंगे नौ फंदे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ ऐसे किया फिर तीन उल्टे धागा पीछे फिर तीन का एक फिला दो का एक कर दिये फिर फंदा सीधा फिर तीन फंदे उल्टे एक तो तीन थागा पीछे किते बिना हम सीधे फंदे बुन जाएंगे एक तो तीन चार पांच छे आप आट और नुकम हमने सीधे बुन लिए अब फिर अमने दागा सी घुमाया है बैसा सिन यह को फिरल्ले में हमने एक पंदा पुना है अब हमने नो फंदे जो ने जेनों वाला डिजाइन बनाया या नो फंदे हमने छोड़ देने आएस 9 फंदे के उपर ये डिजाइन बनेगा यहाँ बन गया अब जहां फिर धागा कुमाया एक दो और तीन दागा पीछे जिफंदे को छोड़के दो का एक जिफंदा हम उपर से आशे तार देंगे फिर धागा अपने तरफ एक दो और तीन जाए डाने इसे किया उल्टी स्लाई पूरी उल्टी बटन पट्टी के छे फंदे हमारे बटन पट्टी के आ जाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आर्ट नौ और दस और ग्यारा पंदे फिर धागा अपने तरफ किया प्यूआ दो लूप दि लागा पीछे तीन का एक करना हमने दो फंद और ये किया जिए पंदा स्टी उपर से अच्छल रख लाओर अपने तरफ दो फंदे उल्टे पने तरफ किन पीछे निकरना पीछे निकान्ना रख लूआए उल्दाव हुर्टे पीछ रख पांदे हम नौ फंदे, तेरा फंदे हम सीधे बुन जाएंगे, फिले नौ बुने थे, अब तेरा हो गए, सुरी ग्यारा हो गए, फिले नौ थे फिर ग्यारा हो गए, अब अपने तरफ किया, दो उल्टे, दागा पीछे, दो का एक, जे फंदा इसके उपर से आसे, दो उल्टे, दागा से शोड़ा, एक जाली वर परेके, उल्टी स्लाई, पूरी उल्टी, बस पहले हमने, तीन उल्टे बुने, फिर दो उल्टे बुने, फिर एक बुनना, फिर तीनों का एक कर देना, जैसे आप पूरा कम्प्लीट करके, पूरा बना लो, उल्टी से पूरी उल्टी करो, अब हम मुझे बंदाई बुन लें, दागा अपने तरफ किया, एक उल्टा, दो का एक, जै फंदाई से उपर से, एक उल्टा, भाकी सीधे, यह आपको मैंने दो डिजैन बनाने से खाए, एक तो ये वाला, और एक ये वाला, नीचे वाला, एक उल्टा, दागा पीछे, दो का एक, जै फंदाई से उपर से असे उतार दिया, एक उल्टा, भाकी सीधे, उल्टी स्वाई पूरी उल्टी, अब हमारा धागा आगे करके, ये तीनों का एक कर देंगे, एक फंदाई उतारा, दागा अपने तरफ किया, बाकी सीधे फंदे बुन जाएंगे, अब इसमें कोई उल्टा फंदा नी पुनना, पहले तीन बुने, फिर दो बुने, फिर एक, फिर कोई नी बुनना, धागा अपने तरफ किया, दो का एक, धागा अपने तरफ जाली डाल के, आप चाज तो पूरे स्वेटर में भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने नीचे नीचे इतना ही डाला है, बाकी मैंने सिम्पल बनाया है, छोटी जैकट बना रही जा रही हूँ, जागे वाला हिस्सा है, दूसरी सैड बन रही है ये वाली, कि पीछे वाला बाजू बनानी है, फिर आपको आगे दिखाती है, पूरा बनाकर फिर कटिंग तक आजूं, फिर आपको दिखाती है, यह देखो इतना मेरा बन गया तो किजिए जैक्ट छोटी जैक्ट है हाफ जैक्ट है इसलिए हमने इतनी बन आई है इतनी बन गई अब हम की आम होल की कटिंग करेंगे एक दो और तीन उल्टी स्लाइप पूरी उल्टी और जे शेफ हंदे हमारे सीधे आएंगे ऐसे हदूकि हमने इतर बनाना बनाना ज़की कटिंग होई और इध्यर से कटिंग होईगी को उल्टी स्लेप और करेंगे सीधी स्लाई अब जे फंदा हमने बुननानी वैसी उतार लेना ऊल्टी स्लाई जे फंदा हमने उतारा था वैसी धागा पिछे करके जे फंदा भी वैसे उतार लेंगे और इस फंदे से इसको यह पेला तीन अब दो फिर हम एक डाल लेंगे ऐसे उल्टी स्लाइप पूरी उल्टी डाल के सीधी स्लाइ में फे मिलते हैं जो फंदा वैसे उतार लेंगे जो उतारा फंदा तो आसे उतार लेंगे धागा पिछे करके एक फंदा और उतार लेंगे अब इसके उपर से जिदेखो कटिंग की आपको नजर नहीं आ रहे एक जास से बन गी ऐसे थोड़ा सा बना लो फिक गले की कटिंग आप करना सिखाऊंगे आपको कि यह दैं को से डिला ॅजर्ण हम मूंडे की कटिंग करें गे इसके साथ तंहीं हम एक इधर बटनहूल बना लेंगे सिद्लिंग में धागा आगे किया थे दो का इक करती आप ऐसे डोधों बन घया आप थोड़ा सा आगे में बनाकर आपको गले की कट्टिंग करना सिखाती है ये दिखो ये पूरा हो गया जह मैंने 30 सलई लाइया डालके यह 6-7 बछे, की कटिंग करने जा रहे हैं यह वालियां साथ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस क्यारा तारा उन्हीं भी इकी बाई तेई चोई पत्ची चब्धिस थाई ठाई नती तीस तीस हो गई है इतना सा मुंडा मैंने बनाया है अब हम गले की कटिंग करेंगे पहले थे ह हम जिब बढ़न पट्टी वाले पंदे पूरे बंद कर देंगे एक एक दो तीन तीन चार पांच और छे पढ़न पट्टी के हो गए तीन फंदे हम और करेंगे एक दो और तीन अब बाग की सीधे बुन लेंगे एक फंदा वैसे हम उतार लेंगे सीधी स्लाई यह फंदा उतारा हुए वितार लिया एक फंदा और उतारा एक और दो पहले हमने तीन कड़ाए फिर दो अब दो दो की कडिंग करके उपर हमने आपको आपको आगे दिखाती है देखो पेरा पुरा गला बन गया मैंने आट स्लाई यह सीधी उल्टी की चड़ाए पुरा हमने गल्डे की पुरी शेप बन गई अब हम पीछे वाला हिस्सा भी बना लिया यह देखो पीछे वाला हिस्से के मैंने 64 फंदे डालके यह मैंने बना लिया अब हम दोनों के ऐसे फंदों को जोड़ देंगे दोने तीरे आपस में जोड़ देंगे दोनों तरफ से किक फंदा लेके ऐसे हम बंद कर देंगे आप सुई के साथ बंद करना चाहिए सुई के साथ बंद भी कर सकते हो मैंने ओर डड़ी कही स्वेट्रों में सुई से बंद करना भी सिखाया है आप मेरे चैनल में जाओ के तो आपको मिल जाएगा इस तरह आप दोनों तीरे जोड़ लो फिर आपके हम बाजू के बनाना आपको सिखाती हूँ यासे आप पूरे दोनों दोनों तरफ आप जोड़ लो मैं लंबाई रखीज जैकट की आप हम अपको मैंने एसां डिजैन डाल ला मैंने थोड़ा यह निए पीट से बनाये स्कों मां हाईले करने के लिए मैंने थोड़ा इम्रोडरी कर दें इसमें ने कैसे बनाया दिखो इसे बूलियन स्टिच भी बोलते हैं देखो ऐसे करके एक दो तीन चार पांच छे चे वर ऐसे करने के बाद थोड़ा जया डिजाइन डिफ्रेंट जया पना दिया मैंने नीचे से पक्का कर देना एक और आपको फिर दिखा देती है यहां से बेकर एक दो तीन चार पांच छे तुई को ऐसे निगार कर जाइन जाइन इजब को बेकर लिए मैंने कर देसी पंग कर दोड़ा दीन चार इजब से पया पक्का कर दो भर च जब हो हुआ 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 है थोड़ा हाइलेट बन गया अब हम गले के फंदी उठाएंगे जहां से चुड़ू करेंगे सत्तर फंदे हम पूरे राउंड में इसके उठा लेंगे करेंगे हैं ऐसे पूरा फंदे उठाकर हम सीदी सीदी से लाया का बॉर्डर बना लेंगे जाहां जाहां हमने कटिंग की है इसकी जाहां फंदे उठा लेंगे ने के जाएंगे इसे हाँ प्रडर उठाकर पूरे राउंड में सत्तर फंदे उठाएंगे सब्सांडे हम आगे कि आर्यर गजाम पूरा उठाकर आ जाहां अब हम बनाएंगे माद्ए मैंने बावजु एक बनाकर त्यार की है 36 फंदे मैंने डालके पहला मैंने बॉडर बनाया फिर आगे सोड़ डिजाइन डालके पांच में पांच में सलाई में मैंने एक एक फंदा बढ़ाने के बाद उपर मैंने 60 फंदे कर लिए है ओपर फिर हमने थोड़ी सी कटिंग की इसकी कटिंग करना आपको नहीं सिखा रुक्ति दूसरी बावजु मैंने त्यार की हुई है जैसे मैंने गले की और मॉंडे की किया है वैसे हमने बाजू की भी करनी एक फंदा हमने छोड़के फिर आगे दो तीन तीन फंदे और एक चार फंदे चार फंदे करने फिर दो तीन करूंगी फिर दो दो की कटिंग करते जाएंगे आसे आप पूरी स्वाई खत्म करने के बाज इधर भी ऐसी करेंगे जिफंदा वैसी उतार लेंगे उल्टी स्लाइब में भी हमने पंदा उतारा एक दो और तीन इधर भी तीन की करने चार की निकानी में रिकलती से चार के दिया तीन करने तीन तीन की करके 2 दो की करेंगे जब ऊपर जो भी फंदे रह जाएंगे फिर हम का कट्hे बंद कर देंगे जैसे एक दो तीन चार पांच छे वर आएगे अपनी कटिंग और इसके बाए ऐसे आप पर उपर आएगा तो बंद कर देंगे इतना बना लो फिर आगे आपको मैं दिखाती हूं पूरी बन गई गलावी बन गया कि अगया है कि अगया है यह बाजू है यहां हमने दो बटन होल बनाया ना यहां हमने एक थोड़ा सा यह पट्टी सी बना कर थोड़ा से स्टैप से लगाएंगे ऐसे जिनने एक दो तीन चार पांच छे सा आठ फंदे बना कर मैंने थोड़ा सा बनाया है अब एक खम बटन होल बनाएंगे दागा सेंट्र में बटन होल थागा आगे करके चार फंदे बुनके थागा आगे करके दो का एक पडिल डाइव डिस लाइभ पांच रिसके नाय करहिं थाग अगे थोग्योड देख अैचल ड़ फैस लका अगे सब्सकुण לקना है ने अ 5 झांचे लागा झांचेड़ बज़ने तका बांचें। झाल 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 जाल भी आटन विस्तरह एठ्टे लगा दो आगे चार बटन लगेंगे एक दो जहां लगेंगे दो यहां लगेंगे यह बटन हो लगाना यह बटन हो लगाना थेंक यू लाइक, शेर, सब्सक्राइब काना मत भूलना